Hello everyone, this is Megha Sharma, welcome to Omega TechEd. आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे python programming practical number six. इस Practical में हम file operations परफॉर्म करने वाले हैं। फर्स्ट Practical है write a Python program to read an entire text file. Second practical में हमें कुछ टेक्स्ट ऐड करना है एंड थर्ड Practical में हमें फाइल में जो लास्ट एन लाइंस हैं वो रीड करना है। तो ये सारे जो ऑपरेशंस हैं, जो फाइल्स रिलेटेड ऑपरेशंस हैं कि किस तरीके से हम फाइल को रीड कर सकते हैं, फाइल में राइट कर सकते हैं, कुछ टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं, ये सभी हमने फाइल्स वाले वीडियो में डिस्कस किया था। जो हमारी प्लेलिस्ट है python programming, उसमें एक वीडियो है फाइल्स इन पाइथन, उसमें हमने फाइल्स रिलेटेड सभी टॉपिक्स को डिस्कस किया है। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो को भी ज़रूर देखें, और अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। A file operation takes place in the following order. Python में file operations के लिए हम एक ऑर्डर फॉलो करते हैं। सबसे पहले हम फाइल को ओपन करते हैं, ओपन अ file. ऑपरेशंस हम परफॉर्म करते हैं रीड और राइट ऑपरेशंस, एंड लास्ट में हम फाइल को क्लोज करते हैं। तो जब हम फाइल को ओपन करते हैं तो डिफ़ॉल्ट मोड उसका रीड मोड होता है। फाइल को ओपन करने के लिए हम ओपन मेथड का यूज़ करते हैं, जिसमें हम टू पैरामीटर्स देते हैं, file name and mode. File name में हम फाइल का नेम मेंशन करते हैं कि कौन सी फाइल हमें ओपन करनी है, और मोड में हम मोड मेंशन करते हैं कि हमें इस फाइल को किस मोड में ओपन करना है। अगर हम सिर्फ फाइल नेम देते हैं और कोई भी मोड मेंशन नहीं करते हैं तो by default file read mode में ओपन होगी। फाइल को क्लोज करने के लिए हम क्लोज मेथड का यूज़ करते हैं। जैसे अभी हमने रीड में रीड मोड देखा, उसी तरीके से और भी कई सारे मोड होते हैं जिनमें हम फाइल को ओपन कर सकते हैं। जिस तरीके से आर मोड होता है फाइल को रीड मोड में ओपन करने के लिए, उसी तरीके से इस टेबल में हम डिफरेंट मोड्स देख सकते हैं जिसमें हम फाइल को ओपन कर सकते हैं। R plus open for reading and writing, W create text file for writing, W plus open for reading and writing, A open for writing and A plus open for reading and writing. A जो होता है उसका मतलब होता है अपेंड। अपेंड मोड में जब हम फाइल को ओपन करते हैं तो हम फाइल में ऐड कर सकते हैं, मीन्स अगर हमें कुछ लाइंस फाइल के लास्ट में ऐड करनी है तो हम फाइल को अपेंड मोड में ओपन करते हैं। मेन हम यहाँ पे देख सकते हैं कि आर मोड जो होता है वो रीडिंग के लिए होता है, डब्लू मोड राइटिंग के लिए होता है, और ए मोड जो होता है वो अपेंड के लिए होता है। अगर हमें फाइल में कुछ एक्स्ट्रा लाइंस ऐड करनी है तब हम इस मोड का यूज़ करते हैं। और जब हम इन मोड को प्लस के साथ यूज़ करते हैं, मतलब कि R plus W plus A plus. तो जो फाइल होती है वो रीडिंग और राइटिंग दोनों के लिए ही ओपन होती है। अब हम इसे परफॉर्म करके देखेंगे। तो प्रैक्टिकल नंबर सिक्स ए में हमें फाइल ओपन करनी है और उसे रीड करना है। तो सबसे पहले तो हम एक text file क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ पे हमने एक text file बनाई हुई है, इसमें हमने लिखा है hello world, Python is easy to learn. तो ये जो हमारी text file है इसे हम सेव कर लेते हैं और अभी हम इसे डेस्कटॉप पे सेव कर रहे हैं। तो यहाँ पे फाइल नेम दे देंगे। फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पे दिया हुआ है ए बी सी। तो ये जो हमारी text file है ये ए बी सी नेम से क्रिएट हो गई है। अब हम पाइथन ओपन करते हैं और यहाँ पे हमें रीड ऑपरेशन परफॉर्म करना है। तो स्टेप्स हमने देखे थे। सबसे पहले हमें फाइल को ओपन करना होता है। ओपन फंक्शन जो होता है उसमें टू पैरामीटर्स होते हैं, फाइल नेम एंड मोड। तो फाइल नेम हमारा है A B C dot T X T और हम इसको रीड करने वाले हैं, इसीलिए हम इसे आर मोड में ओपन करेंगे। हम आर को स्किप भी कर सकते हैं क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट जो फाइल ओपन होती है वो आर मोड में ही ओपन होती है। लेकिन अगर हम आर नहीं लिखते हैं और फाइल एग्जिस्ट नहीं करती है तो फिर एरर आएगा। इसके बाद हम ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं F dot read. F dot read जो है वो फाइल को रीड करने के लिए यूज़ होता है और लास्ट में हम फाइल को क्लोज कर देंगे। अब हम इस फाइल को सेव कर रहे हैं, लेकिन सेव करते समय हमें ध्यान रखना है कि जहाँ पे हमारी text file है उसी लोकेशन पे हमें इस पाइथन फाइल को भी सेव करना है। तो text file हमारी डेस्कटॉप पे सेव थी, तो इस पाइथन फाइल को भी हमने डेस्कटॉप पे सेव कर दिया है। रन करेंगे तो आउटपुट हमें मिलेगा hello world, Python is easy to learn. तो इस तरीके से हम text file को रीड कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रैक्टिकल में हमें फाइल में कुछ टेक्स्ट ऐड करना है, कुछ टेक्स्ट अपेंड करना है। तो हमारे पास जो अभी फाइल है उसमें टू लाइंस हमने लिखी हुई है, hello world, Python is easy to learn. इस फाइल को हम रीड कर चुके हैं। अब हमें इसमें एक्स्ट्रा टेक्स्ट ऐड करना है।
एक्स्ट्रा टेक्स्ट ऐड करने के लिए हम फाइल को ओपन करते हैं और इस बार हम इसे ए प्लस मोड में ओपन करेंगे क्योंकि हमें टेक्स्ट ऐड करना है। उसके बाद हम ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे, तो यहाँ पे हम राइट ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं। सीक्वेंस हमेशा वही रहेगी, सबसे पहले हम फाइल को ओपन करेंगे, उसके बाद रीड या राइट ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे और लास्ट में हम फाइल को क्लोज कर देंगे। तो अभी हम यहाँ पे एक एक्स्ट्रा लाइन ऐड कर रहे हैं, Python is an interpreted language. तो ये लाइन हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं। उसके बाद हम फाइल को ओपन करेंगे, क्योंकि फाइल को रीड करने के लिए हमें फाइल को रीड मोड में ओपन करना होगा। हम डायरेक्टली फाइल को रीड नहीं कर सकते क्योंकि इसके पहले जो हमने फाइल ओपन की है वो अपेंड मोड में ओपन की है, जिससे कि हमने इसमें टेक्स्ट को ऐड किया है। लेकिन फाइल को रीड करने के लिए हमें फाइल को रीड मोड में ओपन करना होगा। तो इसीलिए हम लिखेंगे f is equal to open file name A B C dot T X T और मोड रहेगा आर। उसके बाद हम फाइल को रीड करते हैं और क्लोज कर देते हैं। तो ये हमारा practical number six B, run कर लेते हैं हम इसको। तो इस तरीके से जो लाइन थी वो यहाँ पे ऐड हो गई है। लास्ट प्रैक्टिकल में हमें फाइल की लास्ट एन लाइंस रीड करनी है और पाइथन में रीडिंग के लिए अलग-अलग मेथड्स होते हैं, जैसे कि हम रीड मेथड का यूज़ कर सकते हैं for getting a string containing all characters in the file. Read line, this function will read line by line from file. The first call of read line function will return the first line of your file, and if we make subsequent call to same method it will return successive line. Means file में जितने भी लाइंस हमने लिखे हैं उनको लाइन बाय लाइन रीड करने के लिए हम रीड लाइन फंक्शन का यूज़ करते हैं। तो जब हम प्रोग्राम को रन करेंगे तो एक लाइन रीड हो जाएगी, लेकिन हमें बार-बार उस मेथड को कॉल करना पड़ेगा, तब हम सभी लाइंस को रीड कर सकते हैं। इसके प्लेस पे अगर हम रीड लाइंस मेथड का यूज़ करते हैं तो हम कंप्लीट फाइल को रीड कर सकते हैं। Read lines function returns the complete file as a list of string each separated by slash n. तो रीड का यूज़ हम तब करेंगे जब हमें कुछ कैरेक्टर्स रीड करने हो, जैसे कि अगर हमें कुछ फोर फाइव कैरेक्टर्स ही रीड करने हो किसी स्ट्रिंग के, तब हम इस मेथड का यूज़ करेंगे। अगर हमें लाइन बाय लाइन रीडिंग करनी है तो हम रीड लाइन मेथड का यूज़ करेंगे, और अगर हमें कंप्लीट फाइल रीड करनी है तो हम रीड लाइंस मेथड का यूज़ करेंगे।
अब हम इसे पाइथन में परफॉर्म करके देखेंगे। तो सबसे पहले तो हम फाइल को ओपन कर लेते हैं। फाइल को हमने रीड मोड में ओपन किया है। उसके बाद हम यहाँ पे रीड लाइंस का यूज़ कर रहे हैं क्योंकि हमें एन लाइंस यहाँ पे रीड करनी है और एन यहाँ पे स्पेसिफाई करेगा नंबर ऑफ़ लाइंस, जितने लाइंस हमको रीड करनी है। तो अगर हमें लास्ट की लाइन रीड करनी है तो हम लिखेंगे प्रिंट टी माइनस वन। तो माइनस वन जो होगा वो लास्ट की जो लाइन है उसको प्रिंट कर देगा। इसी तरीके से अगर हम माइनस टू लिखते तो एंड की टू लाइंस प्रिंट हो जाती। तो इस तरीके से जो लास्ट की लाइन थी Python is an interpreted language, वो यहाँ पे हमें आउटपुट मिल गया है। Thank you so much for watching till here. अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखी है, आपको वीडियो यूज़फुल लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अगर आप चैनल पे न्यू हैं, आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो की सबसे पहले नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करें।